नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर मोदी सरकार प्रतिबद्ध नजर आ रही है। सरकार साफ कर चुकी है कि इस विधेयक को किसी भी हाल में पास करा कर रहेगी, जिसे लेकर विपक्ष सरकार की घेराबंदी कर रहा है। अब Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने भी इसे लेकर सरकार पर कटाक्ष किया है और नागरिकता को धर्म के आधार पर बांटने का आरोप लगाया है। Rahul Gandhi इन दिनों केरल में अपने संसदीय क्षेत्र वायनाड के दौरे पर हैं, जहां वो अपने क्षेत्र के विकास पर जोर दे ही रहे हैं। वहीं केंद्र की राजनीति पर भी उनकी पूरी नजर है। तभी तो वायनाड में भी Rahul Gandhi नागरिकता विधेयक पर मचे घमासान पर सरकार को घेरने से नहीं चूके। Rahul Gandhi ने मोदी सरकार के विधेयक की मुखालफत करते हुए कहा कि उनकी पार्टी किसी के साथ किसी भी तरह के भेदभाव के खिलाफ है। राहुल ने कहा कि हमारा मानना है कि भारत हर किसी का है, सभी समुदाय, सभी धर्मों और सभी संस्कृतियों का। मगर देश के गृह मंत्री और प्रधानमंत्री अपनी अपनी कल्पना में जीते हैं, बाहरी दुनिया से उनको कोई मतलब नहीं है। अगर नरेंद्र मोदी इस देश के लोगों की बात सुनते हैं तो उन्हें कोई परेशानी नहीं होगी। नरेंद्र मोदी की शासन शैली वास्तविक मुद्दों से लोगों का ध्यान हटाने की है। वो अपनी दुनिया में रहते हैं और वो चीजों के बारे में कल्पना करते हैं। यही कारण है कि देश इस तरह की परेशानी में है। आपको बता दें कि एक दिन पहले ही मोदी कैबिनेट ने नागरिकता संशोधन विधेयक को मंजूरी दी है, जिसे लेकर Congress पहले ही साफ कर चुकी है कि वो संसद में इसकी मुखालफत करेगी। Congress के अलावा AIMIM, RJD, BSP, TMC समेत कई दल बिल के खिलाफ नजर आ रहे हैं। विपक्ष का कहना है कि सरकार इसके जरिए अपना हित साधने में लगी है। सरकार धर्म के आधार पर नागरिकता को बांट रही है, जो कि सरासर गलत है। वहीं पूर्वोत्तर राज्यों में भी इसके खिलाफ आवाज बुलंद की जा रही है। DB Live की रिपोर्ट।